नमो नारायण। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ सब बढ़िया होंगे और मज़े में होंगे। तो आज का विषय ये है कि मेरे को वैसे ही बैठे बैठे मन में ख्याल आया कि आजकल समाज में या घर बार में या ऑफिसेज में, काम के दफ्तरों में एक ऐसा सा एक अननेसेसरी एक प्रेशर सा बना दिया गया है लोगों के ऊपर, उनको गुलाम सा बना दिया गया, उनको असभ्य सा बना दिया गया। जैसे पहले ये होता था कि अभी आपको बहुत ही मुश्किल से देखने को मिलेगा कि लोग ठहाके लगा के हँसते हैं या खुश होते हैं, जैसे पहले नॉर्मली होता था। अब ऐसा ही दर्शा दिया गया है कि अगर आप ज़ोर से या ठहाके लगा के हंस रहे हैं तो आप असभ्य हैं, आप अनपढ़ हैं, गवार, आपको कुछ नहीं पता। और ये खाली हंसने हंसने तक ही सीमित नहीं है। जैसे कुछ चीज़ें थी कि जैसे हम करते थे कि जैसे ताली बजाना ही हो गया, जैसे कि आप ज़ोर से जो अगर ताली बजा रहे हैं तो आप असभ्य हैं, ज़ोर से बात कर रहे हैं तो आप असभ्य हैं। हालाँकि कुछ ऐसा होता है कि जैसे कि कुछ लोगों की भाषा या उनका आचरण ही ऐसा होता है कि उनकी उनका वो व्यवहार होता है उस तरीके से बात करने का या ज़ोर से ठहाके लगा के हंसने का, क्योंकि आदमी खुशी, खुश आदमी एक इस तरह का जीवन जी सकता है कि खुश है तो वो ज़ोर से ठहाके लगा के खुश होए, हंसे, दूसरों को भी हंसाए। लेकिन इसका आज बिल्कुल ही आजकल विपरीत हो गया है कि एकदम से ये गुलाम सा बना दिया गया है, इस समाज ने बनाया है या इस मॉडर्न वर्ल्ड ने बनाया है या वेस्टर्न वर्ल्ड ने बनाया है, या हम लोग अपने रीति रिवाज सारी चीज़ें भूल चुके हैं, अपना आचरण व्यवहार सब कुछ भूल के हम इतने इन चीज़ों के प्रति हम इतने अपने आप को एक इंक्लाइन कर लिया है इन चीज़ों की तरफ कि हम सब कुछ एक एक दूसरे को दिखावे के चक्कर में, सभ्य बनने के चक्कर में हम असभ्य हो गए हैं। मेरा तो ऐसा मानना है। तो मेरा छोटा सा संदेश था कि आप जो भी चीज़ आपको अच्छी लगती है वो करें, आप दूसरे के हिसाब से अपने आप को ना बदलें, क्योंकि आप यहाँ पे किसी दूसरे का मनोरंजन करने के लिए नहीं आए हैं और ये आप सबको ही पता है। और क्या, और ये शायद मेरा, शायद ये नोटिस बात नहीं करते आजकल लोग, क्योंकि एक एक ऐसा माहौल ऐसा बना दिया गया है कि आप हँसते जोर से हँसते हैं तो आप असभ्य हैं, आप गवार हैं, अनपढ़ हैं। तो आपको जो लोगों को जो सोचना है उन्हें सोचने दें, जो आपको अच्छा लगे वो करें। तो मेरा छोटा संदेश था, आप हंसेंगे, जो भी आपका मन करेगा वो करेंगे। धन्यवाद। नमो नारायण।